दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप whatsapp पर वॉलपेपर सेट कर सकते हैं। जैसे आप यहां सामने देख सकते हैं, मैंने whatsapp को ओपन किया है। ओपन करने के बाद यहां पर देख सकते हैं जो lock है, हाँ, यहाँ पर अभी व्हाइट है, तो यहाँ पर आप वॉलपेपर को भी सेट कर सकते हैं, अपनी फ़ोटो को भी यहाँ पर लगा सकते हैं। तो कैसे लगा सकते हैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को आप एंड तक देखिए तभी आप समझ पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे FeatureTech यूट्यूब चैनल में। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी जरूर करें। तो दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे आप यहाँ सामने देख सकते हैं, यहाँ पर मेरा whatsapp है। तो सिंपल जैसे मैं अपने whatsapp को ओपन करता हूँ तो कुछ इस तरह का एक नया पेज आ जाता है जहाँ पर whatsapp lock लग चुका है। ठीक है, अब जैसे मैं यहाँ पर पैटर्न लगाता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा whatsapp ओपन हो चुका है। ठीक है, तो आप whatsapp के lock par wallpaper kaise set कर सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर साइड में देख सकते हैं थ्री डॉट है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक कर देंगे सबसे टॉप पर आपके पास एक सेटिंग है जीबी सेटिंग की। ठीक है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर देंगे सबसे टॉप पर आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन आ जाता है। अब आपने इसके ऊपर भी क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ सेटिंग यहाँ पर ओपन हो जाती है। अब आपने यहाँ पर नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं whatsapp lock लिखा है। यहाँ पर आप whatsapp के lock को चेंज भी कर सकते हैं। और यहाँ पर नीचे आ जाना है आपने। यहाँ पर देख सकते हैं आपके पास लिखा है चेंज lock पैटर्न वॉलपेपर। ठीक है, अब आप इसके ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप फोटो को सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक कीजिए। आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप सीधे गैलरी में आ जाएंगे। तो यहाँ से आप गैलरी को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर गैलरी को सिलेक्ट कर लिया हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे यहाँ पर मेरी गैलरी ओपन हो चुकी है। तो यहाँ पर गैलरी ओपन होने के बाद जैसे, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास ये फोटो है। जैसे मैं इस फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद नीचे यहाँ पर आ चुका है सेट वॉलपेपर। ठीक है, जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद ये सेट हो चुकी है। अब जैसे मैं यहाँ पर बैक आ जाता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं जैसे मैं इसको यहाँ पर बैक कर देता हूँ। उसके बाद जैसे मैं whatsapp के ऊपर क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद आप, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि whatsapp lock के ऊपर वॉलपेपर सेट हो चुका है। ठीक है, अब जैसे मैं यहाँ पर अपना पैटर्न लगाता हूँ whatsapp के lock पर तो यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप भी whatsapp lock par wallpaper set कर सकते हैं बिल्कुल ही आसान तरीके से। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर कर देना। FeatureTech यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। कोई प्रॉब्लम आती है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।